हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी को फिर से अपना यूट्यूब Channel maa asha E S point में स्वागत है। दोस्तों आज की क्लास में मैं आपको 12th geography के चौथा चैप्टर मानव विकास ह्यूमन डेवलपमेंट के सभी शॉर्ट, लॉन्ग और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर कराने वाले हैं। आप इसको ध्यान से देखेंगे, ध्यान से सुनेंगे और इसको याद करेंगे। बाकी अगर आप हमारे Channel पर नए आए हो तो प्लीज़ लाइक करें, Subscribe करें एवं बेल आइकन को भी दबाएं और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। तो प्रथम क्वेश्चन इसका क्या है, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मानव विकास कई बार पूछा गया है। तो मानव विकास को परिभाषित करें या मानव विकास क्या है, तो कैसे लिखेंगे? विकास वह प्रक्रिया है या मानव विकास वह प्रक्रिया है जिसके परिणाम स्वरूप किसी देश में समस्त उत्पादन साधनों का विदोहन होता है, राष्ट्रीय आय एवं प्रति व्यक्ति आय में विस्तार व दीर्घकालीन वृद्धि होती है तथा जनता के जीवन स्तर एवं सामान्य कल्याण का सूचकांक बढ़ाता है। इसको हम क्या कहेंगे? मानव विकास कहेंगे। मानव विकास से क्या क्या होता है? व्यक्ति के आय में विस्तार व दीर्घकालीन वृद्धि होती है तथा जनता के जीवन स्तर एवं सामान्य कल्याण का सूचकांक क्या होता है? बढ़ता है। ऐसी प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे? मानव विकास कहेंगे। आप चाहे तो इसको शॉर्ट में भी लिख सकते हैं। अब आगे क्या है, डॉक्टर महबूब उल हक के अनुसार किस क्या है मानव विकास क्या है? तो विकास का संबंध लोगों के विकल्पों में वृद्धि से है ताकि वे आत्मसम्मान के साथ दीर्घ व स्वस्थ जीवन व्यतीत कर सके। यह, यह किसके द्वारा है? यह डॉक्टर महबूब उल हक के अनुसार से है। अब आगे है कि प्रोफेसर अमर्त्य सेन के अनुसार क्या कहा उन्होंने मानव विकास के विषय में? तो मानव विकास का मुख्य उद्देश्य लोगों के स्वतंत्रता में वृद्धि तथा परतंत्रता में कमी से है। यह कथन किसने कहा? तो प्रोफेसर अमर्त्य सेन। आपको ऑब्जेक्टिव में यहाँ से यहाँ तक दे देगा और कह देगा ये कथन किसका है, चार गो का नाम दे देगा, तो क्या होगा? आप इसको ध्यान में रखेंगे तो ना पता चलेगा। अब आगे क्या है, मानव विकास की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया? VVI objective. मानव विकास की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया? तो डॉक्टर महबूब उल हक। अब आगे है कि मानव विकास के कितने स्तंभ माने गए हैं? तो मानव विकास के चार स्तंभ माने गए हैं, VVI सब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो प्रथम क्या है? समता, दूसरा है सतत पोषणीयता, तीसरा है उत्पादकता और चौथा है सशक्तिकरण। आपको ये क्वेश्चन आप नोट कर लेंगे, याद करेंगे इसको। अब आगे है कि मानव विकास सूचकांक, जिसको हम HDI का सर्वप्रथम प्रतिपादन कब और किसने किया? तो क्या होगा? 1990 ईस्वी में महबूब उल हक ने किया। अब आगे क्वेश्चन है, देखिए आपको ऐसे भी ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि एच डी आई का पूरा नाम क्या होगा? तो एच से ह्यूमन हो गया, डी से डेवलपमेंट और आई से क्या होगा? इंडेक्स, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स होगा। कहते हैं मानव विकास के कितने सूचकांक है? तो मानव विकास के तीन सूचकांक है, जीवन प्रत्याशा, दूसरा है साक्षरता, तीसरा है प्रति व्यक्ति आय। अब मानव विकास के कितने सूचकांक है? तो क्या होगा? मानव विकास के तीन सूचकांक है, ये तो अभी हमने बताइए दिए। अब आगे है कि अठारहवीं मानव विकास रिपोर्ट कब प्रस्तुत किया गया? तो 27 नवंबर 2008 ईस्वी को प्रस्तुत किया गया। वर्ष 2015 के अनुसार सबसे अधिक किस देश का एच डी आई है? तो क्या होगा? नॉर्वे होगा। क्या होगा? नॉर्वे होगा। अब आगे है कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की मानव विकास रिपोर्ट की तर्ज पर भारत की पहली मानव विकास रिपोर्ट कब जारी किया गया? यह रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया गया है? तो इसका आंसर होगा कि अप्रैल 2002 की को जारी किया गया। यह रिपोर्ट योजना आयोग द्वारा जारी किया गया। योजना आयोग के द्वारा क्या हुआ था? जारी किया गया था। अब आगे है कि मानव विकास के चार प्रमुख घटक क्या क्या है? तो अभी हमने बताए हैं ना कि समता होगा, सतत पोषणीयता होगा, उत्पादकता होगा और सशक्तिकरण भी होगा। ये क्या है? सशक्ति, चौथा पॉइंट क्या है? सशक्तिकरण। ये क्या है? ये है मानव विकास के चार प्रमुख घटक है, आपको ये याद रखना होगा। अब प्रथम क्या है इसका स्टार पॉइंट कि समता क्या है, आखिर ये समता क्या है? जो मानव विकास के जो चार प्रमुख घटक उसमें प्रथम क्या है? समता है ना। तो समता क्या है? तो किसी प्रदेश में उपलब्ध समस्त संसाधनों की वहां निवासित प्रत्येक व्यक्ति को समान रूप से उपलब्धता को समता कहा जा सकता है। दूसरे शब्दों में ऐसा समाज या प्रदेश से है जिसमें निवासित प्रत्येक व्यक्ति को उपलब्ध अवसरों के लिए समान पहुंच की व्यवस्था उपलब्ध हो, उसे क्या कहते हैं? समता कहते हैं। अब आगे दूसरा पॉइंट है सतत पोषणीयता। आखिर ये सतत पोषणीयता क्या है? तो मानव विकास की अवधारणा में सतत पोषणीयता टिकाऊ विकास की अभिव्यक्ति है। सतत पोषणीयता का अर्थ है अवसरों की उपलब्धता में सततता।
अब आगे है कि उत्पादकता क्या, तीसरा पॉइंट है कि उत्पादकता क्या है। तो मानव विकास अवधारणा के संदर्भ में उत्पादकता का आशय है मानव श्रम उत्पादकता या मानव कार्यों के संदर्भ में उत्पादकता। ये क्या होगा? उत्पादकता का अर्थ हुआ। अब आगे है कि किसी राष्ट्र की वास्तविक पूंजी उनके मानवीय संसाधन होते हैं। क्वेश्चन करेगा किसी राष्ट्र की वास्तविक पूंजी क्या होता है, तो मानवीय संसाधन होते हैं। अब आगे था चौथा नंबर कि सशक्तिकरण। चारवा चौथा पॉइंट क्या था? सशक्तिकरण। तो मानव विकास की अवधारणा के अंतर्गत सशक्तिकरण का आशय है मानव को अपने विकल्पों का चयन करने की शक्ति का प्राप्त होना। अब आगे क्वेश्चन है कि मानव विकास के कितने उपागम है, संक्षिप्त में व्याख्या करें। तो मानव विकास के पांच उपागम है जो निम्न है। कितना उपागम है? पांच उपागम है जो निम्न है। तो प्रथम क्या है? प्रथम उपागम है आय, आय उपागम। प्रथम क्या है? आय उपागम है, मतलब राष्ट्रीय आय में वृद्धि। यदि किसी राष्ट्र की राष्ट्रीय आय में वृद्धि हो रही है तो इसका अर्थ यह है कि राष्ट्र विकास कर रहा है, है कि नहीं है? अगर राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी तब ना समझे समझा जाएगा कि राष्ट्र विकास कर रहे हैं। दूसरा है प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि, यह क्या है? आय उपागम है ना। दूसरा पॉइंट है प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि। कहते हैं कि आर्थिक विकास के लिए राष्ट्रीय आय में वृद्धि ही बहुत नहीं है, अपितु प्रति व्यक्ति आय में भी वृद्धि आवश्यक है। अब तीसरा क्या है? कल्याण उपागम। तो व्यक्तियों का आर्थिक कल्याण व जीवन स्तर भी विकास के सूचक माने जाते हैं। जीवन स्तर भी क्या करते हैं? विकास के सूचक माने जाते हैं। अब आगे है कि ओकन तथा रिचर्डसन के अनुसार क्या है? आर्थिक विकास भौतिक समृद्धि में ऐसा निरंतर एवं दीर्घकालीन सुधार है जो कि वस्तुओं एवं सेवाओं के बढ़ते हुए प्रवाह से जाना जाता है। ये क्या हुआ? ओकन तथा रिचर्डसन के अनुसार था। अब आगे क्या है? एम एफ जसवाला के अनुसार क्या है? राष्ट्र मतलब आय उपागम से के विषय में उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि आर्थिक प्रगति मूलतः आर्थिक कल्याण के उच्च स्तर से संबंधित है, जो कि देश की संपूर्ण जनसंख्या में कमोवेश समान रूप से है।
अब तीसरा पॉइंट है कि आधारभूत आवश्यकता उपागम क्या है? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने स्वास्थ्य, शिक्षा, भोजन, जलापूर्ति, स्वच्छता और आवास आदि की प्रत्येक नागरिक की उपलब्धता को मानव विकास का प्रमुख सूचक माना है। अब आगे है कि आईएलओ के अनुसार क्या कहा उन्होंने, जहां इन मात्रकों की अपेक्षा की गई है वहां प्रति व्यक्ति आय में राष्ट्रीय आय का स्तर भले ही ऊंचा हो, वास्तविक मानव विकास अधूरा रहता है। अब आगे चौथा पॉइंट है कि मानव क्षमता विकास उपागम, तो यह क्या हुआ? नोबेल पुरस्कार प्राप्त भारत के प्रख्यात अर्थशास्त्री प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने मानवीय क्षमताओं में या वृद्धि को मानव विकास की कुंजी कहा है। ऐसे कहेगा कि मानव विकास की कुंजी किसे कहा जाता है, तो क्या होगा? वृद्धि को, वृद्धि को मानव विकास की कुंजी कहा जाता है। किसमें वृद्धि? क्षमताओं में वृद्धि को क्या कहा जाएगा? मानव विकास की कुंजी कहा जाएगा। अब आगे है कि व्यावसायिक संरचना उपागम क्या है, तो कोलिन क्लार्क ने आर्थिक विकास तथा व्यावसायिक संरचना का घनिष्ठ संबंध बताया है। उन्होंने आर्थिक क्रियाओं को तीन भागों में विभाजित किया है। कौन कौन? प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र। तो प्राथमिक क्षेत्र किसे कहते हैं? कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो प्राथमिक क्षेत्र कृषि, पशुपालन, मछली पकड़ना, लकड़ी काटना एवं वनोपज एकत्रित करना जैसी क्रियाएं सम्मिलित होती है। किसमें? प्राथमिक क्रियाएं। द्वितीय क्रियाएं क्या है? द्वितीय क्षेत्र खनिज उद्योग, लघु व कुटीर उद्योग तथा विनिर्माण उद्योग क्या है? ये सभी किसमें आता है? द्वितीय क्षेत्र में आते हैं। तीसरा है तृतीय क्षेत्र, यानी कि व्यापार, परिवहन, संचार, बैंकिंग, बीमा आदि सम्मिलित किए जाते हैं। यह किसमें सम्मिलित किए जाते हैं? यह तृतीय क्षेत्र में। तो दोस्तों हमने मानव विकास के कितने उपागम है इसका सभी हमने क्या किए, एक्सप्लेन किए। आप इसके मेन मेन पॉइंट को, जैसे आय उपागम का जो मेन पॉइंट है राष्ट्रीय आय में वृद्धि, इसको याद रखिएगा। प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि, कल्याण उपागम, ओकन एवं रिचर्डसन के अनुसार, मतलब इसमें से आपको तीन चार पॉइंट आपको याद करना है। उसके बाद, और ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि व्यावसायिक संरचना उपागम क्या है और इसको कितने भागों में बांटा गया है, तो तीन भागों में, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। आप इसको फिर से याद कर लेंगे। बाकी दोस्तों हमने आज चौथा चैप्टर भी खत्म कर दिए हैं। और इसमें सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये आपका हुआ कि मानव विकास को परिभाषित करे। ये सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट करेंगे और याद करेंगे। तो दोस्तों आज हमने ये चैप्टर पूरा क्लियर कर दिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में। जय हिंद।